सफलता का निश्चय। यह कहानी एक छोटे से गाँव के एक लड़के रामेश की है, जिनका सपना बड़ा था। वह बचपन से ही एक वृत्तचित्रकार बनने का सपना देखता था। रामेश के पास कोई महंगा कला किताब नहीं थी और न उसके पास पेंसिल और कैमरा था, लेकिन उसके दिल में आग थी और वह इस सपने को पूरा करने का निश्चय किया। रामेश ने अपनी माता से कहा, माँ, मुझे एक कैमरा और पेंसिल की आवश्यकता है। क्या आप मुझे उन्हें खरीद सकती हैं? माँ थोड़ी ही चिंतित थी क्योंकि उनका पास इतना पैसा नहीं था, लेकिन वह अपने बेटे के सपने के प्रति आश्वस्त थी। उसने जितने पैसे थे वो उसके लिए कैमरा और पेंसिल खरीदने में खर्च किए। रामेश ने अपने सपने को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत की। वह हर दिन बाहर जाता और गाँव की सुंदरी जगहों की तस्वीरें खींचता। वह कला के साथ खुश था और उसका सपना उसकी मेहनत के साथ साथ बढ़ रहा था। कुछ सालों बाद रामेश की फोटोग्राफी के काम की मान्यता मिली। उसने गाँव की सुंदरता को एक नई दृष्टिकोण से दिखाया और अपने कला के जादू को दुनिया के साथ साझा किया। रामेश की मेहनत और संघर्ष ने उसे सफलता दिलाई और उसका सपना एक दिन हकीकत बन गया। वह आज एक प्रमुख चित्रकार है और उसका काम लोगों को प्रेरित करता है और दिखाता है कि सपनों को पूरा करने के लिए आपका निश्चय और मेहनत सब कुछ होता है। कहानी का सिख। सफलता को पाने के लिए आपका सपना और निश्चय महत्वपूर्ण होते हैं और यदि आप मेहनत करें तो कोई भी मुश्किल पार की जा सकती है।